और आईए बापको समझाते हैं वो कौन-कौन सी 8 सीटे हैं जहां वोटिंग होनी है कल हर सीट पर कितने कांडिडेट मैदान में हैं आईए आपको ग्राफिक्स के जरीए समझाते हैं सारा गणित आप ग्राफिक्स मेरे आगे देख सकते हैं इस समय कल पीली भीत में मतदान होना है कुल उम्मीदवार यहां से 10 है सारनपुर में भी मतदान होना है कुल उम्मीदवार यहां से 10 है इसके अलावा आगर बढ़ेंगे किराना भी प्रमुक सीट जिस पर कल मतदान होना है यहां से 14 उम्मीदवार है आगे बढ़ते हैं बात करेंगे मुझफवर नगर की मुझफवर नगर पर आप नज़र डालते हैं तो यहां से 11 उम्मीदवार मैदान में है बेजिनौर कुल उम्मीदवार यहां से 11 है नगीना यहां से 6 उम्मीदवार है चुनावी मैदान में जो ताल ठोकते हुए कल नजर आएंगे, मुरादाबाद, कुल उम्मीदवार 12, रामपुर, कुल उम्मीदवार 6, तो ग्राफिक्स के जरीए आपने ये जान लिया, कि कल जिन जिन सीटों पर मतदान होना है उत्तर प्रदेश में, उनमें हर एक सीट पर किस तरह से मतदान, कि इतने कांडिडेट्स के बीच में मुकाबला होने कल जा रहा है, अब आपको ये भी बताते हैं, कि 8 सीटों पर जो कल मतदान होना है, जिसमें कुल उत्तर प्रदेश के 80 कांडिडेट्स हैं, बीजपी दम भर रही है, सारी सीटे जीतने का, अब कौन-कौन से वो कांडिडे जो कल अपनी किसमत आजमाने जा रहे हैं, तो आपको बताते हैं, कल 8 उम्मीदवार जो जिनके लिए अपने-अपने मुद्दे लेकर मद्दान करने के लिए लोग जाएंगे, पहला चरण बीजपी के लिए कितना एहम रहने वाला है, वो आप इससे समझ सकते हैं, पहला पहला भुगतान, उत्तर प्रदेश की कई ऐसी सीटे हैं, जहां पर प्रमुख मुद्दा लोगों के बीच में गन्ने के भुगतान को लेके हैं, जादा तर लोग संतुष्ट हैं, योगी सरकार के कामकार से, केंद सरकार की योजनाओं से, चौदरी चरन सिंग को सम्मान द कह सकते हैं, इसकी फेवर में लोग हैं, इसकी अगेंस लोग हैं, तो जो भी कलमदान करने के लिए जाएगा, उसके जहन में CAA का मुद्दा जरूर रहने वाल है, अनुछे 370, ये वो मुद्दा है, जो लोग अपने जहन में जरूर रखेंगे, क्योंकि पिछले चुनाव के वादे में सबसे बड़ा जो वादा था, मोदी सरकार का वो ये ही था, कि अनुछे 370 को हटाया जाएगा, जिसको पूरा किया गया है, विकास का मुद्दा, सबसे प्रमुख है विकास का मुद्दा, बीजे पी के मैनिफेस्टों में, समाजवादी पार्टी के मैनिफेस के बाद, ये लोगों के मन में जरूर होगा, कि बीजे पी सरकार के रहते ही, ये कारे सफल हो पाया है, और राम मंदिर, भगवान श्री राम अपने घर में विराजवान हो गए है, रोजगार, बिपक्ष सरकार को इसी मुद्दे पर घेरने की कोशिश कर रहा है, लेकिन द हमा मुद्दे आपने जान लिये, हर एक सीट का आपने विशलेशन जान लिया, कि कितने कांडिडेट्स के बीच में मुकाबला कल रहने वाला है, उस पर हमारे सहयोगी जुडेंगे और जानकारी के साथ, सबसे पहले चलते है रामपूर, हमारे साथ हमारे सहयोगी विशाल सक्सेन है, समय मौझूद है, रामपूर में कल मतदान होना है, विशाल, बेहत महतपूर है कल का दिन, कई ऐसे मुद्दे हैं, जो लोगों के दिमाग में रहने वाले हैं, कई ऐसे प्रमुख मुद्दे हैं, जो पूरे कर लिए गए हैं, पिछली बार के 2014 और 2019 के चुनाव म जैसे बिल्कुल आपको बता दू, कल रामपूर में पहले चरण का मददान होना है, और रामपूर में सुरक्षर विवस्ता के पुक्ता इंतिजाम कर लिए गए हैं, परिशाशन की तरफ से पूरे इंतिजाम कर लिए गए हैं, बहीं पिर्टियाशियों की बात करें, पिर रामपूर के चुनाप पर रहती है, क्योंकि जब आजम खान मैदान में होते हैं तब भी और आजम खान इस बार जेल बहे हैं, तब भी रामपूर पर निगाए हैं, क्योंकि यहां पर अकलेश यादब ने जिस पृतियाशी को उतारा है, आजम खान के समर्थों को ने उसक लगी भी है, भाई भाजपा की बात करें, तो भाजपा के जो प्रतियाशी हैं, वो मोधी योगी के नाम पे उनको बोट मिला है, विकास के नाम पे उनको बोट कर ला है, राममंदिर के नाम पे उनको बोट मिला है, तो सुरक्ष फिलार बसपा भी अपना दावा कर रही है कि हम भी यहां से जीता हुएं और भाजपा और सपा दोनों को हराएंगे अब देखना यह होगा कि जब मद्रान के बाद जब मद्गर्णा होगी तो क्या आजम और अखलेश दोनों में से किसकी साख बस्ती है या भाजपा जो है वो जीती है बिल्कुल ये एक बहुत ही प्रमुख सीट है समाजवादी पार्टी के लिए लेकिन विशाल हमने इस सीट पर अखलेश यादव को बहुत ज्यादा कन्फूजन में देखा है और कई दफ़ा विचार करने के बाद विमर्श करने के बाद आजम खां से मुलाकात करने के बाद जेल में जाके उसके बाद शिपाल यादव से चर्चा करने के बाद इस सीट पर मुला आजम खां को जो है वो कैंडिडेट समाजवादी पार्टी ने घोशित किया है लेकिन यहाँ पर जो लोग हैं उनके नाम को लेकर थोड़ा सा कन्फूजन नजर आ रहे हैं क्योंकि ज मुभिला नद्वी रामपुर्की सौरिधान्सभा के रजानगर के रहने वाले में अग। भले हिए दिल्ली में रहते हो लेकिन ऊद्ली में रहने वाले हैं भाइस बहूत सुद्बात यहांती तो इसमेरे से लोग नाम को नाम को कम जानते हैं और जातर वो उनको मुलाना जो है वो मुलाना के क्योंकि तुरक बेदाने से वह वास्ता रखते हैं वही आजम खान के जब तक समर्थगों का उनका सहयोग नहीं मिलेगा तब तक समाजबादी पार्टी यहां पर दो खेमों में बटी भी है और में चीज यही है कि अकली श्य समाजबादी पार्टी चली जाएगी समाजबादी पार्टी के हाथ से चली जाएगी और बीजेपी यहां से जीतने वाली है लहर कैसी बनती हुए आपको नजर आ रही है चुकि आप बहुत समय से इस सीट पर अपना ध्यान गड़ाए बैठे हैं लोगों से मिलते हैं विधायक सोई मिलते हैं जो यहां से कांडिडेट घोशित किये गए हैं उनसे मुलाकात करते हैं तो आपका विशलेशन क्या कहता है यहां से हावा कैसी चलती हुए नजर आ रही है बीजेपी वर्सेस समाजवाधी पार्टी होता हुए नजर आ रहा है यह आपको लग रहा है कि मुकाबला एक तरफ आ ही है देखे बिलकुल आपको बताओ जिस तरह से यहाँ मसलिम अबादी जाता है मुसलिम अबादी जाता है और मुसलिम मत जाता इस बार बिलकुल शानते है उस यह कहना बिलकुल गलत है ये कहना बिल्कुल गलत है। सपा और भाजपा काड़ा मुकाबला होगा तो वो बिगाड सकते हैं, यहां का समीकरन खराब कर सकते हैं समाजवादी पार्टी के लिए मुकाबला यहां समाजवादी पार्टी इंडिया गट्वेंदन वर्सिस बीजेपी है कल देखना होगा यहां पर किस तरह से बंपर संख्या में लोग अपने घरों से बाहर निकलते हैं और मद्दान करते हैं पर शुक्री आपका विशाल जानकारी के लिए